नमस्ते मित्रों फरी एक वखे चेनल नी अंदर आप सर्वा मित्रों नुश्वागत छे चो अतियार सुधी आपड़े चेनल मा गुजरातना इतियाशनी चर्चा करता हागा अने गुजरातना इतियाशनी साथे संक्रायला वीस चेटला वीडियो में अपलोड पन करी दिधा छे अने हजु पन वीस चेटला वीडियो इतियाशना थवानी शक्य दाओ छे तो आज थी आपड़े आपड़ी चेनल मा गुजरात ना इतियास नी साथे साथे गुजरात नी संस्कुरूती नी पन चर्चा सरू करी रहाजी है जो के संस्कुरूती नो टोपिक पन घणो बदो विशाड़ जे औने संस्कुरूती पन गुजरात नी विशाड़ जे गुजरात नी संस्कुरुती मा घणा बदा मुद्दाओनों समाविस थाईजे जेमके स्थापतियों ये स्थापतियों ने बनावनार स्थापतियों स्थापतियों मिसके आर्किटेक्ट एंजिनेरों चित्रकला, चित्रकार, नृतियों शे, नेडावों शे, तेहवारों शे, उत्सवों शे, जीवन परमपरावों शे, अवे घणी बदी बाबतों नो समावे संस्कुरुति नी अंदर थाई शे, एमा थी एक टोपिक नी आजे आपने चर्चा करवाना शे, जोके एक टोपिक खनबदों विशाढ शे, छ, सात विडियो एक टोपिक ना थसे, तो आजनो आपनों टोपिक रेसे गुजराटना अगत्य ना स्थापतीओ, जोके गुजरात मा घणा बदा अगत्य ना स्थापतीओ आवेलाशे, आ लेत्चर नि अनदर आपड़े त्रोण अगत्य ना च्रचा कर सूं एक 9ARK-कमंदीर एक कुंभारियाइना देरा और एक स्थापतिय्थ तरीक् comunque 90 मंदीर डॉफ ट्रोण स्थापत्य नहीं चरचा कर सूं ओके नोट करता हुए तो पीले मुद्ध नोट करो कि आ नव लखा मंदीर ए देव भूमी द्वार का ना भानवड तालू का ना घूमली गाम्मा आवेलू जे नव लखा मंदीर आयों किया पेला तो एनू लोकेशन क्यों शे तो के देव भूमी द्वार का एनू भान वड तालू को अने एना घूमली नामना गाम मा आ नव लखा मंदीर आवेलू शे नेक्स्ट मुद्दो नोट करो गूमली एन जेठवा शाषकोनी राजधानी अती गुजरात मा जरे जेठवा वंसना राजा ओ आई वाता तो ए जेठवा वंसना राजा ओ ये पोतानी राजधानी बनाई विती गूमली ने अने प्राचिन काडमा एक सिस्टम हती के राजा पोताना राजिय नी राजधानी ने बोव सारी रिते डेकोरेट करता राजा पासे कई होई तोई भले ना होई तोई कई नी पणि नी राजधानी तो बोव टकाटक रागता तो आ जेठवा ओनी राजधानी कई अती तो के घुमली अने जेठवा ओये पन एनी राजधानी घुमली ने बो व्यवस्तित रिते बनाईवी अती अने जेठवा ओन्सना सासकोयेच आ घुमली मा नव लखा मंदीर बनाईव अतु बार्मी सदी मा कोई एक राजा आ मंदीर साथे संकड़ायालो नती घुमला बदा राजावना शासकाडमा बेनु एले कोई परफेक्ट राजा तमने ने पुछे के नव लखा मंदीर क्या शासके बनाईव क्यमके घणा बदा राजा वो आ मंदीर साथे संकडायला शे ओके तो नव लखा मंदीर नू बांध काम बार्मी सदिनी अंदर जेटवा शाषको एक करू अतु ओके त्यार पछिन मुद्धो नोट करो ओके नव लखा मंदीर एक सुरिय भगवाननू मंदीर शे प्राचिन सम सुरिय भगवाननू मंदीर शे बाई नव लखा मंदीर जेवी रिते मोठेरानू सुरिय मंदीर शे कचमा कोटाईनू सुरिय मंदीर शे यहमा नव लखा मंदीर पन एक सुरिय मंदीर अच्छे औन नव लखा मंदीर नू बांध काम बनावानी स्टाइल आक्या कि यह मोठ देराना सुरिय मंदीरने मढती आवे से ओके आ मंदीर बनावा पाचँड 9 लाक रुपियाज एकलो खर्चो तो एकला माट्या मंदीरने नाम मढी जाए से नव लखा मंदीर, नव लाखनो खर्चोतियो एरले नाम मलू नव लखा मंदीर, थ्यान रागजो आ नव लखा, नव लखी, घणू बदू, घणी बदी जग्ये आवेलू जे, ओके, तो फरी एक वकत, जेटला मुद्धा हैला जे, एरला पाच्छामू रिपीट करी दो, न जेव भूमिद्वार काना, भानवड तालू काना, घूमली मा, घूमली सुमतु, तो जेटवा ओनी राध्दानी आती, ओके, अने जेटवा सासको द्वारा, घूमली मा, नव लखा मंदीर बनाव मैंगू, क्यारे बनाईगू, तो बार मी सधी मा, क्या भगवान साथे संक पड़ायलू मंदीर जे, टोटल खर्चो केटलो छियोतो, तोके, टोटल खर्चो छियोतो, नव लाखनो, एडले मंदीर ने नाम बलूतू, नव लखा मंदीर, ओके, आ मंदीर नू बांद काम, वेरी मोस्ट इम्पोर्टन प्रष्ण, अगत्यमा, अगत्यनो प्रष्ण, क एक लेके मारू गुर्जर सैली, मारू गुर्जर सैली न लखेल वोई, तो आ मारू गुर्जर सैली नेच, सोलंकी सैली तरिके पोन उडख्वा माले छे, नव लखा मंदीर नू बांद काम, मारू गुर्जर सैली अथवातो, सोलंकी सैली मुझप्थिवातू, नव लखा म मंदीर मां एक प्रस्चित मंढप आवेलो аЛे चेनू नाम छे रूप मंढप अगत्यनो प्रस्णौ छे आ प्रस्ण पुन very most important एक तो सैली वालो प्रस्ण अगत्यनो छे और एका मंडप वालो गुजरात मा जुदा जुदा जग्याए जुदा जुदा मंडपो आवेला छे रूप मंडप घुमली मा द्वारकाना मंदीर मा जे मंडप आईवो एनु नाम छे लाडवा मंडप सोमनात ना मंदीर मा जे मंडप आईवो एनु नाम छे मेघनाद मंडप सोमनाथ मा लाडवा मंदप द्वारका मा रूप मंदप घुमली मा अना हजी एक मंदप छे तड़ा जानी गूफाव मा एभल मंदप और 7 परवत उपर जे मंदप पाईवा एनू नाम छे इंद्रमंदप पांच अगत्यना मंदप सेत्रुन जे परवतु पर इंद्र मंदप तलाजानी गुफा मां एभल मंदप सोम नाथ मां मेखनाद द्वारकाना मंदिर मां लाडवा अन नव लखा मंदिर मां जे मंदप पैवे मंदपनु नाम चे रूप मंदप नव लखा मंदिर मां एक गनेश मंदिर पन आवेलू जे गनपती जीनू मंदिर पन तिया आवेलू जे हवे जोजो कई रित्या मंदिर नू पतन जियो इस्विशन तेर सोने तेर मां सिंध माती जाड़े जा वन्सना राजा बार मानिया जी फरी रिपीट करूँछू इस्विशन तेर सोने तेर मां सिंध माती जाड़े जा वन्सना राजा बार मानिया जी ये जेठवा शाशक राणा भान जी उपर एटेक केरो बार्मानिया जी ये राणा भान जी उपर एटक केरो और राणा भान जी ने हरविदी तो राणा भान जी कोण से गाई तोग जेठवा वंस्नो राजा से राणा भान जी ने हरविदी तो खुमली नूँ पतन थियू साथे साथे नवलखा मंदिर नूँ पन पतन करी नाखेशे अने राणा भाण जी नूँ सूँटाईशे तो गए राणा भाण जी भागी गयो तो पोतानी राजधानी छोडीने नासी छुटो तो क्या वयोग यो तो तो गर राना भान जी रानपूर्मा वयोग यो तो फरे रिपिट करूशू तेर सोने तेर मा सिंधना जाले जावन्सना बारमानिया जी ये अकरमन केरू तो जेटवा सासक राना भान जी उपर राना भान जी भागी ग्यो, घुम्ली नू पतंतियु, नऊ लखामंदिर नू पन पतंते जै। राना भान जी क्यां वयो ग्योतो यस रानपूरमा। एक मान्यता एवी पन प्रचलित छे क्या राना भान जी छे एक सोन नामनी स्त्री यती एना प्रेम मा पल्ड़ोतो राना भान जी भाई स्त्रीवो भल भला मानस्त ने डुबाडी सके छे आगड सिद्रा जेसी ने पन डुबेडोतो गुजरात ना इतियासमा करण वाखेला पन स्त्रीवो ना लिधेज डुबोतो अन्या राना भान जी नूँ पतन पन स्त्रीवो ना लिधेज ठ्यूँजे राना भान जी एक सोन नामनी स्त्री ना प्रेम मा पल्ड़ोतो अन्या सोन नामनी स्त्री ने राना भान जी गमतो नहीं पण राणा भाण जी आ सोन स्त्री ने पोतानी करवा माटे घणा बदा प्रयास कई रहा दा एले सोन नामनी स्त्री ये राणा भाण जी ने स्राप आप पोतों के तारू पतन थसे घुमलीनू पतन थसे आवो स्राप आप पोतों एना लिदे घुमलीनू पतन थे दू अवी पन एक मान्नियता अहीं प्रचली थायेली छे, तो अहीं पेल्लू स्थापतिय आपड़ू पूरू थाये छे, पेल्लू स्थापतिय आपड़ू नवलखा मंदिर, आखे आखु स्थापतियों रिपीट करी दो छुँ, ओके, देव भुमिद्वार्ताना भानवड ताल अवेलू छे, जेठवा सासकोनी राजधानी खुमली अती, नवलखा मंदिर बार्मी सदी मा बिनूतु, कोणी ये बनैवू तोगे जेठवा शाष कोई, क्या भगवाननू मंदिर छे नवलखा मंदिर, सूरिय भगवाननू मंदिर छे, नवलाखनों खर्चोत यतोले, मंदप पैवो, तो गरूप मंदप, एक गनेशनू मंदिर पन छे, अने क्या व्यक्तिना आक्रमन ना कारणे खुमली नू पतन छे तू, अने नवलखा मंदिर नू पतन छे तू, ओके, तो पहलू स्थापतिय आपड़ आया, क्लोस थाई जे, नेक्स्ट स्थापतिय, कुम सब्द जोवा, मले, एले जेन धर्मनूच होए, ओके, कुमभार याना देरा, क्या आवेला आजे, पिलायनू लोकेसं जोए, तो गे, बनास काठाना, दाता, तालूकाना, कुमभार या गाम्मा, आ देरा, आवेला आशे, आ देरानू निर्मान कोणिया करे उतू, तो गे ने गोईठो ओतो एव्यक्तिनू नामतू भीमल शाह अत्वा भीमल मंत्री ओके रिपीट करोशू शोलमकी वंसना राजा भीम देव पेलाई आबुनू ध्यान राखवा माटे आबुना दंड नायत तरीके भीमल मंत्री नी निम्रू करियोती अने आ कुम्भारियाना देरा अ–कोणी है तो कैसे वहिंगल मंत्री ओके किया आइवा और कोणी है मेत भीमल मंत्री तो कैसे और हम्सी करत्किलिदा नायत भीमल मंत्री ने अम्सीने ए प्रशन थे ेक 드 घनी बदी संपति भेट माई पी आणज के आफे संपति right आप आफि संपति मघी भीमल मंत्री ये थ्रहां स्वो ने साइट जेतला धिरासर बनाई वा माताजी प्रसंत्या प्रोपरटी ये पी अजने प्रोपरटी माधी आप हाई ए 376 जेतला धिरा बनाई हवे एक वकट माता जी ये विमल मंत्रींने प्रश्न कैरो क्या आ बधी वस्तु ते को ना प्रताप्थी बनावी माता जी ने मа तुग आegaड़ी जवाब आप से ले माता जीये एक वकत अम्बा जीये प्रस्ण कहिरों क्या आ बधि वस्तुनू निर्मान ती खोना प्रताप्थी कहिरों त्यारे विमल मंत्री जवाब हैям पो क्ये मारा गूरू ना प्रताप्थी तो डेफिनेट्ली माता जीने क्रोध हैयो वस्तु स्वाभाविक्षे माता जी ने क्रोध सर्ट हाँ तो अधि अन्य गूरू न लिते बने गूँ को क्रोधित थाई अन्य बध्धा देरासर तोडी नएका के ला मेत थान्य प्रोपर्टी एक यह जी नहीं के गूरू ना प्रतप्ती आह रूले माता जिये बद्धा देरासर तोड़ी नहीं खा, मात्र पाचत देरासर बचवादी धा, बाकी बद्धा है देरासर बाड़ी नहीं खा तो एकावी दंत कथापन तिया प्रचलीच छे, कुमभारी याना देरा क्या आईवा, कोणी ये बनाईवा, अने का स्टोरी या दरेतोरा जोबाके एटली बदी कोई परिक्षानी द्रष्टी अगतियनी नथी अना कुमभारी या गाम हजुयका मुद्धे नोट करना हो, पंदर मी सदी मा मेवालना राजा राना कुमभा ये बनाई उतु, मेवालना राजा राना कुमभा इतियाज करोल oh kesta में वाडना राजा राणा कुंभाए कुतुबु दिन एहमत साहु पुवु भैयानत रीते हरावी नेखा पु शर्शत-राजा थो में वाल ना राणा कुमभा कुमभा कि कि तांदर स्जदी में वालब कि आताए गाम वापा कुमभा कि ळाकुभा के सांव्तुर्य तो आपड़ू आ विजू स्थापतिय पन पूरू थियू। कुम्भारियाना देरा किया आवेला शे, कोणी ये बनाईवा, येका दंत कथा, अन्य कुम्भारिया गामनू नाम क्या व्यक्तिना नाम साथे शंकडायलू शे, अथ्वा तो कोना नाम उपर्थी पड़ेलू शे नेक्स्ट स्थापतिय त्रिजू, सोमनाथनू मंदीर, बहु अगतियनों मुद्धों शे, नोडाउट तमें बद्धा सोमनाथना मंदीर थी, सारी रिते परिचीत छोज, पन आम चत्ता मारी द्रष्टिये जे बाबतु मनें अगतियनी लागे शे, ये तमामें तमाम बार जोतिरलिंग आवेला शे, ये मानू पल्लू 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 जोतिरलिंग आवेला शे, ये मानू जोतिरलिंग आवेला शे, ये मानू जोतिरलिं सोमनात मंदीर गीर सोमनात जिल्लामा आगेलूँशे। सोमनात जिल्लामा आगेलूशे। चंद्र है दक्स नामनों एक राजा आतो, आ दक्स राजानी सत्यावी दिकरी आती। सत्यावी नक्षत्र तरी क्या ओलखाई शे। चंद्र है दक्स राजानी सत्यावी पूत्रिवो साथे मेरेच के रहा। सत्यावी पूत्रिवो साथे मेरेच के रहा चंद्र है। पर आप पन आ सत्यावी पत्निवो माथी चंद्र नी फैवरिट पत्निवो ती रोहीनी। चंद्र एकनेच प्रेम करतो। बाकी छौवी ने प्रेम पढ़ना करतो। यहना हमुँ जोवे पढ़ने नजर पढ़ना ना के। तो भै मेरेच सा माटे के रहा। पैलिमेटर तो यहा दक्स राजानी सत्यावी पूत्रिवो साथे मेरेच केरा। यहामा थी प्रेम एकनेच करतो होतो। अने ए पत्नी कही हती तो यह पत्नी हती एनी रोहीनी। तो डेफिनेटली बाकीनी छौवीश पत्नी ओ खफा खफा थेगी। नाराथ्थेगी चंद्रं थी और रडती रडती गईए ना पपा पासे दक्स पासे। कए पाप आवी रिते हालेछे तमारा जमाई यतीरे आवी सिस्टम करेजे। रोहीनी ने एकनित प्रेम करेजे। अमारा चौवीश नी तो अउगन ना करेजे। तेथी दक्स राजा जा ए चंद्रुने बोलाईवो और समझेवो कि आज सिस्थम शारी नथी तारे खरेखर तारी 27 Arabिसे 27 पत्नीने सर्खोकरेमा पोजुई पर चंद्र सुधर्तो नथी पने ऊचे दक्स राजा आशे ए चंद्रने स्राप आपे शे के तारोख्षए थाओ तुम नश् 일단 थे जाई एले आँ श्राप्ना कारणे धीरे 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 चंद्र निव्त तेज चे यहन निस्तेद थावा रंडो चंद्र से जांखो पड़वा मिदो येक समय ऐओ आयो चंदर पूरे पूरो निष्तेद बनी गयो, पूरे पूरो काडो बनी गयो आली सिस्टम थे, हवे तो चंदर नहीं पस्ता आवाती हो दियों एतला माटे चंद्र हे ब्रह्मा पांसके जाई और ब्रह्मा ना केवा थी ब्रह्मा सुरुष्टी ना सर्जन है ब्रह्मा ना केवा थी चंद्र सीव पूजा करे सीव प्रसन थाई जे जग्ये सोमनातनु मंदिर छे एज जग्या ये चंद्र है सीव लिंग बनावी फोडानातनी पुजा करी फोडानात प्रसन थिया अने वर्दान मागवा की दू तो चंद्र है तेनू तेज पाछु मेडवा माटेनू वर्दान मैगू पन भोडानात के एवस्तु पोसिबल नथी पन हाँ हूँ तने दक्स राजाना स्राप माथी थोड़ी घणी मुक्ती अपावी शकुछू तू धीरे धीरे वत्तो जै अने धीरे धीरे घट्तो जै आंसिक स्राप माथी मुक्ती मेड़ी पूरे पूरी तो मुक्ती न मली सेखी चंदरो ने पन थोड़ी घणी येने मुक्ती यही प्राप्त थाई हादी ओके तो ये चंद्र नोज फोल्ट के वाई खरकर चंद्र ये पोतानी पत्नी उने सर्खो प्रेमाई पोत्वा घटना चोवानो वारो ना आवेत चलो ओके हवे वाद करिये नेक्स्ट आगण। सोमनाथ मंदिर गणी वखत ध्वांस तेलुँजे गणी वखत येने तोडवा माई उजे कोणी ये क्यारे क्यारे तोड़ू खास अगत्यनों मुद्धो शे तमें नोट करता जो जो बद्धा मुद्धा सव प्रथम सोमनाथ मंदिर मैत्रक वर्ष्णा राजावना समयमा आरप सर्दार एक व्यपार करवायोतो अने पची धिरे धिरे इन्य आकरमन पन करवाना चालू करी दिता था मैत्र कोना समय मा आरप सर्दार जुने दे गुजरात उपर आक्रमन करू गुजरात ने धमरोडी ने कू सोमनात मंदिर ने तोड़ी ने कू अने सोमनात मंदिर ने लूटी अने वयोग्यो तो फरे रिपेट करू जू मैत्र कोना समय मा सोमनात मंदिर ने कोणी ये तोड़ू भूब तू झुल नाम ना व्यक्ति ये संवनाथ मंदीर ने तो राजा नागभत पेलाए संवनाथ मंदीर पुनह बनाई उवहतु मानसो तोडताई जाहे अने पाछु बनतु जाहे कोण तोड़े कोण बनावे कोण तोड़े कोण बनावे आम उद्दा खासी आधराग जो छुनेद तोड़ीने वह योग्योमेत्रक्वशना समयमा गुर्जर प्रतियार वंसना नागभट पेलाए ब कर्मन केरु गुजरातने लुटीलीदू सोमनातने तोड़ीनेखु आवडीनेकु पत्थर पत्थर नुजे मंदीर अतु एने गजनी तोड़ी नाखेसे अन्य लाकडादानु जे मंदीर अतु इबदैने हड़गावी दीतु होतु शिविलिंग ने तलवार्मारी भी फदा करिने के अगासा आवि रिते सोमनाथ्ना मंदिर ने गजनी लूटी ने वह्यों गयो तीएर बाद तर तर भिंदेव पेलाए पत्थर मां थी आक्या कू मंदिर पत्थर मां थी फरीथी बनाई ऊओ तू ओके तो तूटू पन जाए पाछू बन तुई जाए चुनेद नूँ आकरमन तूटी ग्यू नागबट पिलाए बनावी नेकू गजनी नूँ आकरमन तूटी ग्यू फिन्देव पिलाए बनावी नेकू कुमार पाले पन भाव ब्रुहस्पती ना केवा थी अब भाव ब्रुहस्पती कोण छे तो के एक व्यक्ती छे के जिने कुमार पाले सोम्रनाथ नो महंत बनाई वोतो कन्नोज थी बोलावी भाव बुरुहस पती ने अना कुमार पाले सोमनात नो अभाई ने महंत बनाई वोतो अने एनाज केवा थी भाव बुरुहस पती ना केवाज थी ज पर अबर कुमार पाले सोमनात ना मंदिर नो जिर्णोत द्वार करे चे शाथे साथे वागेला वंस न अननुसरत खान अलाओ दिन खल जी दिल्लीथि पोताना बेर सेना पतीने गुजरात उपर आक्रमन करवा मोक लेजे करण वाखेलाना समय मा उलुकखान अन नुस्रत खान गुजरातना मंदीर ने पन लुईटों नधिर ने तोड़ी पन नैक हो गतु हवे जारे आबनने भाईयो उलुक खान औन नुस्रत खान आकरमन करी तोडी फोडी औन वयाग्या के तरतज फरी वकत चुना गडना शाशक चुडासमा सासक रा नव घणे सोमनात नी अंदर फरी एक वकत सीवलिंगनी प्राण प्रतिष्टा कराईवी अने एक राजा आशे राजा मही पाड एन्ये पुनह मंदिर बनाईवी पाचु मंदिर बनावी नेकुँँ उलुक खान नने नुस्रत खान आकरमन पची कोण बनावे शे तोगरा नव घण अने राजा मही पाड आब नने वयक्तिव बनेव तुँ फरी एक वकत रिपिट कर अने उलुक खान ने नुस्रत खान आकरमन बाद चारे मंदिर तुटी ग्यूतू तो कोण ये बनाईवी तो क्या बेभाईवी रा नव घण अने राजा मही पाड चलो के त्यार बाद गुजरात नी स्वतंत्र सलतनतनों एक शाशक एक लेके मुजब फर्षा पेलो चेने आपने जफर्खान तरीके पन उड़के शी गुजरात नी स्वतंत्र सलतनतनों सेकंड राजा मुजब फर्षा पेलो अथवा तो जफर्खान येनू बिजू पन नाम छे एणिये पन सोमनात ना मंदिर उपर आकरमन करूतू त्यारे आ भाईना आकरमन वक्तेज हमीर जी ग आकरमन ने अटकावा माटे और सोमनात ना मंदिर ने बचावा माँ आ बनने व्यक्ति होए पोताना जीवनू बलिदाना पी दिजू हमीर जी कोहिल और वेगडा जी ठील पन आम छताई मुजब फर्षा पेलाए सोमनात ना मंदिर ने द्रहस्तो करीज ने खूतू तोड़ ने खूतू तूज अवे इभाय ज्यारे तोड़ी ने वही हो जाई त्यार बाद थरी एक वकत कोण बनावे जे त्यार बाद जुना गड़ना चुडासमा सासक रा मांडली के बनाई हूतू तुट्टो जाई पाचलती बनतू पन जाई मुजब फर्षा पेलाए तोड़ी ने कोँ तो वनावे खोणिये चुना गड़ना चुडासमा सासक रा मांडली के चलो त्यार बाद नेक्षटाग़ बेगडा ना समयमा आ मन्दीर ने स्वकत ना मन्दीने बेगडो मम्मध बेगडो जीत्वा wath बेगडाना समयमा आ मंदीर ने मस्चिद मां प्यर्वी नाखवा मैं वह थूँ अनो त्यार बाद च्यर अकबर नू शासन आवे जे मुगलो नू शासन गुजरात मां सरू थाए जे अनो अकबर नो जैर समय गालोवई त्यार अकबर आ मंदीर पुन हिंदू ओने आपी तमारूजे तो तमे राखो तो एक रिते जोईए तो अकबर ये सर्व धर्व संभाव वाड़ो व्यक्ति आपड़े गणी सकिये किनके अकबर ये हिंदू ओने पाछू मंदिर आपी दीजू तू चे महमद ब्यगडा ये चिन वी अन मस्जीद मां कनवट करी नेकू तू अलगा तरा तच मुगलो नो जेकराजा आब से ओर अर्म जेब ना समयमा फरी ये कवखत आ मंदिर नू विनास्ता एचे जो तो खराब ये कितली बदी मख़त थू पाच्व अगले रिपीट करी दी और ये तू जेब ना समयमा फरी ये कवखत आ मंदिर तू तू टेशे अने ओरंग जेबना तोड़ी नेखा बाद आ मंदिर नुन निर्मान महाराणी अहल्या बाई ये फर यक वकत रिपेर कराईबुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ ओरंग जेब जेर सोमनात्ना मंदिर ने तोड़ी नाके जे त्यार बाद अहल या बाई यहनू रिनोवेशन करावे जे ओके फरी एक वकत बद्दैनी चर्चाकर यहने छिलें बे मुद्धा आपड़े एटेच कर देहूं मेत्रकोना समयमा जू ने दे तोड़ू नागबट पिलाए बनायू फिंदेव पिलाना समयमा गजनीए तोड़ू फिंदेव बनायू नेकू पाड़े रिर केरू सारंग देवे रिर केरू उलुक खान ने नुस्रत खान जैरे मंदिर ने तोड़ी नाके तो बनावे कोण रा नौगण अनराजा महीपाड मुझफर सा पेलो जैरे तोड़ी नाके त्यारे कोण बनावे चुनागड़नो चुडास मासा सक रा मांडली बेगड़ो जैरे आ मस्जीद मां कन्वर्ट करी नाके आ मंदिर ने त्यारे पाच्छू आपे कोण आपन ने अकबर आपे छे अन्ने जैरे ओरं जेब आ मंदिर ने तोड़ी नेकूं तो रिपेर कोण यह करे उतूं महाराणी अहल याबाई अहल करे मालवानी राणी ओके नेक्स्ट आगड़ आजादी बाद तेर नवेंबर ओगनिशू सुढुताली आजादी मढ़ी गी कि तेर नवेंबर ओगनिशू सुढुताली ना दिवसे वल्लभय प्रतिग्ना पन करी ने की 15 आगश्ट 19 सुरुत्ताली ना दिवसे अजादी मेडी अने 13 नवेंबर 19 सुरुताली ना दिवसे वल्लबभवय पटेले प्रतिगना गरी के सोमनातना मंदीर ने बनावी ने जरेशूं वल्लबभवय ने मंदीर ना निर्मार नी प्रतिगना लगीली दी मंदिर तो बनावसु जमें एज जग्या ये एज स्थड़े एज लोकेशन उपर दर याना खिनारे ओके अग्यार्मी में उग्णिसोने एककावनमा ते समय ना तक्तकालिन राष्ट्रपती डोक्टर राजेंद्र प्रसादना हसते प्राण प्रतिष्टा करवा मावे जे अन मंदिर मां प्राण प्रतिष्टा करवा मां आवे जे अन मंदिर ना बांध काम माटे एक ट्रस्ट पण बनाव मय वोटू अने ट्रस्टनू नाम राक्तन आखकवा में वोतू श्री सोमनात ट्रस्ट prima अंदीर ना बांधकाम अने संचालन माटे एक ट्रस्ट बनावा मैं बूतू अने ट्रस्ट नू नामतू स्री सोमनाथ ट्रस्ट आ सोमनाथ ट्रस्ट ना सव प्रथम चेर्मेन कोणता वल भाई पटेल अना हाल मा आ सोमनाथ ट्रस्ट ना चेर्मेन कोणता अत्यारे केशो अधना लेक्चर मां आपने टोटल त्रोण स्थापत्यों नी चर्चा गेरी एक नव लखा मंदीर खुमली नी अंदर आवेलू एक कुम्भारियाना देरा बनास काठा ना धनाता तालू का मांवेल और प्रस्षिद भवियाती अती भविय मंदीर शौम नाथ नू मंदीर ने लेको टेंशन ना लेता कि इतियास अवे चलावा मां नहीं आवे वह विचारता पन नहीं यह पन वीडियो तमने संस्कुरूती नहीं साथे-साथे मडता रहे से ओके थेंक्यू